अब सवाल ये उठता है कि कोई भी चीज एसीड है या बेस है हमने तो यहाँ डेफिनेशिन बता दी कि जो हाइड्रोनियम आयन याने के ह पोजिटिव देता है को सोलुशन में वो एसीड है और जो ओएच नेगेटिव देता है वो बेस है लेकिन जनरली इसका पता कैसे लगेगा भया हमारे सामने ऐसीड रख दिया जाए तो उसमेंसे तो ऐसा होगा नहीं कि एच पोजिटिव एकदम बाहर निकल के आएगा और हमें दिखाई देगा तो एक कॉमन परसेप्शन के लिए हमें जरूत पढ़ती है कुछ इंडिकेटर्स की कि कोई भी सबस्टांस हमें दिया हुआ है वो एसीडिक है या बेसिक है उसका पता कैसे लगाएं तो उसके लिए कि कोई भी सबस्टांस एसीडिक है या बेसिक है उसको टेस्ट करने के लिए जिन सबस्टांसिज का हम यूज करते हैं उनको कहा जाता है Indicators तो अब अपना टोपिक भी यही है Indicators Indicators क्या है ऐसे Chemical Substances हैं जो किसी भी Substance की हमें Acidic या Basic Nature के बारे में बताते हैं Chemical Substances Which Detect Acidic and Basic Nature Acidic और Basic Nature को जो Detect करते हैं जो उनके बारे में हमें बताएंगे उनको कहा जाता है Indicators यह जो Indicators हैं Simply इनको Acid Base Indicators भी कह देते हैं यानके Chemistry में इनको Proper Name से हम पढ़ेंगे Acid Base Indicators और Generally यह Organic Compounds होते हैं जो Plants से Derive की जाते हैं Plants से हमें मिलते हैं तो बहुत सारे Indicators हैं कुछ के बारे में हम यह पढ़ने जा रहे हैं 7th Class से ही 6th 7th Class से ही शोर शुरू हो जाता है Litmus का तो आज इस Litmus के बारे में इपढ़ लेते हैं सबसे पहले यह Litmus क्या चीज है तो लिटमस के कुछ पॉइंट्स में आपको बता रहा हूँ कि लिटमस क्या है पहली बात है कि लिटमस एक Water Solubal Dye है ऐसी Dye है जो Water में Solubal होती है दूसरी बात यह हमें कहां से मिलेगी यह हमें मिलती है Lichen से Lichen क्या है यह एक टाइप के Organism का हो या Plants का हो जो दो चीजों से मिलके बना वे Combination है यह Algae जिसको काई कहते है पानी के उपर जम जाती है ना काई पानी वाले जगह पे और Fungus या Fungi इन दोनों के मिलने से बनते हैं Lichen यह एक टाइप के Plants है Plants की एक केटेगरी होती Thelophita उस Thelophita केटेगरी के अंदर आते है Lichen तो इस Lichen से Derive किया जाता है Littmus और यह Littmus क्या है एक Water Solubal Dye है अब देखते हैं इसका Color कैसा है हम तो यह सुनते आ रहे हैं कि Acid है तो Blue Littmus को Red कर देता है Base है तो Red को Blue तो यह तो Color Change करने की बात है कोई अगर हमसे पूछ ले भई Littmus का खुद का Color क्या है तो आपने याद रखना है कि Littmus जो है इसका Color होता है Purple Bang नहीं जो Color है Purple in Color आप से इसकी Nature पूछे कि भई Littmus यह Red Blue तो होता है लेकिन खुद इसकी Nature क्या है यह Acidic है या Basic है तो आपको याद रखना है खुद जो Littmus है It is Neutral ना Acidic है ना Basic है यह कैसा है Neutral है As such Littmus आपको Red या Blue की Form में नहीं मिलेगा वो आपको वैसा बनाना पड़ता है जब आप कोई भी टेस्ट कर रहे हो कि वह हमें Acid टेस्ट करना है या Base टेस्ट करना है इसके बाद याने के It is Made Red and Blue Ads आपको नहीं मिलेगा यह हमें Red या Blue क्या होता है बनाना पड़ता है Littmus आप खुद क्या होगा यह परपल तो तीन टाइप से आप से बाते हैं पूछ सकते हैं पहले यह पूछ लेंगे बैं Neutral Medium है तो यह कैसा होगा Acidic में कैसा होगा और Basic में कैसा होगा तो Neutral Medium है Neutral Means ना Acidic है ना Basic है तो इसका अपना इक Color रहेगा जो इसका है यानि कैसा Color रहेगा Purple, Neutral Medium में अगर आप इसको डाल देते हो अगर आप इसको डाल देते हो Acidic Medium तो Neutral तो Purple है जैसे इस इस इडिक में आप डालोगे तो यह चेंज हो जाएगा Red में और जैसे आप इसको Basic Medium में डालोगे यह चेंज हो जाता है Blue में अब जो आप छोटी क्लासिज में रखते हो आ रहे हो कि Blue Litmus को Red कर देता है तो वो Blue क्या होता है वो हमें बनाना पड़ता है पहले यह Blue है यानि कि Basic वाला Blue है इसके अंदर आप डालो Acid डालोगे तो Acid ज्यादा हो जाएगा तो Color कैसा होता जाएगा Red Base ज्यादा डालोगे तो कैसा होता जाएगा Blue याना कि Simply यह भी कैसे तो कि Purple है Acid डालोगे Red होता जाएगा और Base डालोगे कैसा होता जाएगा Blue होता जाएगा यह पहला Indicator है Litmus जो हमें बताता है कि कोई भी चीज Acidic है या Basic है दूसरा Indicator है जो यूज करते हम वो है Phenophthalene तो Phenophthalene Indicator है Acid Base के बारे में बताने वाला सबसे पहले वही बात कि यह खुद कैसा है तो अगर आप इसको देखते हो जहां यह इकठा पड़ा हुआ हो तो White Powder ही या Colorless ही होता है और यह खुद है Acidic In Nature खुद कैसा होगा Phenophthalene Acidic In Nature तो यह Organic Dye है Which is Acidic In Nature खुद यह Acidic है नेचर में Phenophthalene Formula वैसे आपको याद करने की जरूत तो नहीं है फिर भी C20 H40 O4 C20 H14 O4 यह Phenophthalene का Formula है वैसे बता रहा हूँ आपको याद करने की इसको जरूत नहीं है आपके सिलेबस में नहीं आएगा यह तो यह क्या है यह White Powder है Organic Dye है जो Acidic है नेचर में देखो खुद Acidic है इसका मतलब यह होगा कि इसको अगर हम डाल दें Neutral Medium में Neutral Medium में डाल दो या फिर Acidic Medium में तो Neutral ज़ित कोई फर्क पड़ेगा ही नहीं जैसा है वैसा ही रहेगा और Acidic में भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा याने कि Colorless है तो Colorless ही रहेगा क्योंकि Acidic तो यह खुद है तो Color में कोई ज़ित नहीं आएगा Neutral में कोई effect होता ही नहीं कि ना वो Acid है ना वो Base है तो इसमें रहेगा Colorless लेकिन Basic में डालोगे तो फर्क आएगा In Basic Medium अगर Basic Medium में है तो यह हो जाता है Pink Color का याने कि Finofthlean Neutral और Acidic Medium में Colorless रहेगा और Basic Medium में Pink हो जाएगा तो यह एक Acidic Dye है अगर केवल Acidic Dye पढ़ें और Basic Dye ना पढ़ें तो भी बहुत नाइनसाफी है तो Basic Dye भी पढ़ लेते हैं Basic Dye है Methile Orange Methile Orange एक Basic Dye है याने कि खुद यह Basic है Color तो इसका पता लगी रहा है नाम से Orange या Yellow Orange और Yellow इस टाइप का इसका Color रहेगा खुद का Color यह अब देखो यहां से क्या पता लग गया Basic यह खुद है इसका मतलब ऐसा ही Color रहेगा Yellow और Neutral है तो Neutral है फरक नहीं पता है ने कि ऐसा ही रहेगा याने कि In Neutral And Basic अगर Neutral और Basic है तो इसका Color रहेगा As it is Yellow और अगर Acidic Medium में इसको आप डालके देखते हो तो यह Indicate कर देगा आपको बता देगा कि आपके पास जो दिया हुआ है वो Acid है या नहीं उसका Color यह कर देता है Red तो अगर आपके पास Red आजाए जो चीज आपको दीवी है वो Methyl Orange के अंदर आप डालते हो जैसे एक होता है Red Cabbage Juice Red Cabbage बंद गोबिज होती है Red Cabbage इसका जो Juice है यह भी एक Indicator का काम करता है और यह क्या करेगा न्यूटरल में डारेक्ट कंक्लूजन लिखते है न्यूटरल में यह रहता है परपल कलर का यहने कि जो इसका है न्यूटरल का मुझल भी इसका है यह जोगी न्यूटरल का इफेक्ट तो कुछ नहीं होता परपल कलर की आती होगो अगर आपने देखियो मार्केट में एसीड में अगर यह है एसीडिक मीडियम तो इसका कलर होता है Red Pink से लेकर Magenta तक ज्यादा तर Red Pink का इस्तेमाल करते हम और अगर डेश आपको दिया हुआ है इस जूस के अंदर आप मिला के देखेंगे तो वो Blue to Green यह कलर आपके पास आएगा यह है Red Cabbage Juice इसके बाद है Next Indicator यहीं लिख देता हूँ Next Indicator है Turmeric Juice Turmeric Means यह एक ऐसा Indicator है जो Experiment आप अपने घर पर भी करके देख सकते हो क्योंकि अलदी सब के घर में होती है उसका गोल बना के आप Acid और Base का टेस्ट कर सकते हो जैसे एक तरफ तो आप हलदी का Solution बना लो इसके अलावा निम्बू ले लो Lemon का Solution बना लो Lemon क्या है यानि कि Acidic हो गया और साबून होता है सब के घर में साबून का Solution बना लो वो क्या होता है Base होगा तो तिन्नों चीज़ें आसानी से आपके पास अवे Label है और आप यह Experiment घर पे भी देख सकते हो कर सकते हो कि कौन सी चीज Acidic है कौन सी चीज Basic है अगर यह खुद कैसा है Acidic टर्मरिक जूस खुद में कैसा है Acidic है इट मींस अगर आपके पास है Neutral और Acidic अगर Neutral और Acidic Medium है तो जो इसका Color है वैसा ही रह जाएगा कैसा Color है Yellow Color यही होता है अल्दी का तो और अगर यह Base है Basic Medium आपके पास है तो इससे Color आपके पास आएगा Reddish या बिलकुल लाल और Deep Brown Reddish का मतलब Mela Mela सा लाल यह जैसे Blue इस भी आया है Blue इस ग्रीन या इस तरह से I.S.H. यह आप English subject में पढ़ते हैं वहाँ अपने अच्छी तरह पढ़ा होगा कि इनमें क्या फरक होता है Reddish का मतलब है Mela ला लाल जैसे कि देखो एक तो मैं यह कहूँ थोड़ा सा दूसरे subject का जिकरा आगा एक तो मैं कहूँ कि कोई भी आदमी है उसकी हरकते Child-like हैं तो Child-like है मतलब बच्चे जैसी जैसे बच्चा मासूम होता है अच्छा होता है उसकी सरारते भी सबको अच्छे लगती हैं वो है Child-like और एक में यह कहूँ कि इस आदमी की हरकते Childish हैं Childish means गरना से बढ़ी हुई जो गलत हैं हेट्रड की हैं तो यह ISH है इसके यह मतलब रेडिस याने के रेड बिलकुल साफ नहीं थोड़ा धुन्दला मेला हो जाए तो रेडिस हो गया किसी भी कलर के भी चगरिये लगाएं तो तो यह Indicators हैं Litmus, Phenophthalene, Methyl Lorenz, Red Cabbage, Turmeric Juice इसके बाद और Indicator आएगा Olfactory Indicators Next Indicator अपने पास है Olfactory Indicators यह Last है कितने होगे तबने 4-5 तो यह Last है Olfactory Indicators Olfactory Word का मतलब होता है Smell, गंध, यहना के ओडर तो कुछ Substances ऐसे होते हैं जो जिनके अलग-अलग ओडर्स होते हैं अलग-अलग गंध होती है Acidic और Basic Medium में यहना के ऐसे इंडिकेटर्स Indicators Giving Different Orders जिन में अलग-अलग स्मेल आती है In Acidic And Basic Medium जिनका Acidic और Basic Medium में अलग-अलग गंध होती है Orders होती है जैसे के कुछ Naturally Accring है उनका Example हम ले रहे हैं जैसे Onion है Onion को क्या करो प्याज जो है इसको आप कोई कपड़ा लो उसके ओपर अच्छी तरह रगड़ा लो कि प्याज की गंध आए इस टाइप से याने के Onion है इसको हमने कहा किया Cloth के उपर Strip टाइप बना ली छोटा कपड़ा लिया उसके उपर अगड़ लिया अगर हम इसको डाल देते हैं Acidic Medium में In Acidic Medium तो जो Onion की Smell है Ammonical होती है वो Agitives रहेगी Remain Ammonical Smell लेकिन जैसे ही आप इसको Basic Medium में डालोगे तो Basic Medium में डालते ही ये Smell खतम हो जाएगी Smell डिस्ट्रोइड या Vanished, Disappear वो Smell नहीं रहेगी इसी तरह दूसरा और Natural का एक्जामपल है जैसे Vanilla Vanilla Essence इसकी जो Smell है वो Sweet Smell होती है इसमें भी आप क्या करोगे, Acidic Medium में डालोगे तो Acidic में क्या होगा, कोई फरक नहीं पड़ेगा जो इसकी Smell है वो Agitive रहेगी अज सक्च लेकिन जैसे आप इसको Basic Medium में डालोगे तो Basic Medium में डालते ही Smell खतम हो जाएगी तो हमें पता लग जाएगा कि कौन सी चीज Acidic है, कौन सी Basic है वो कोई बी चीज दे रखी आपको, हमें बताना यह Acid है, Base है तो जो भी Vanilla है इसके उपर आप डाल के देखो वही Smell रहे है इसकी Sweet तो समझो, वो Acid है और खतम हो जाएगा तो समझो क्या है, Base है Next एक होता है, Clove Oil Clove, Long जो होती है, Long इलाइची, Long सुनी होगी तो वो जो है, इसका भी ही है अगर Acidic है, तो As Such जो इसकी Smell है वही रहे हैं आपकी जो Basic है, तो इसमें क्या होता है, Smell खतम हो जाती है तो यह है, All Factory Indicators अब यह जो Indicators हैं, इनके Base के उपर कुछ Questions कर लेते हैं, 4-5 केवल वही Questions मैं उठा रहा हूँ जो Previous Year NTSC में आये हुए है और जो इस Topic में हमने Cover नहीं किये है वो वो करवा रहा हूँ जितने 5-4 बनते है जैसे पहला Question है, Practice के लिए बहुत बार यह पुछा जाता है कि Hydrogen जो है यह किस तरह भी एकरता है, Hydrogen Gas जो है यह क्या करेगा, Litmus अगर इसके साथ Treat किया जाए Hydrogen Towards Litmus तो Hydrogen याद रखना है, जैसे आप Litmus से React करवाओगे तो इसका Correct रहेगा Neutral Next Question यह पुछा हुआ है, कई बार What are Universal Indicators Universal Indicators क्या है तो इसमें क्या करते हैं, हम बहुत सारे Indicators ले लेते हैं 4-5 जितने भी हैं, Different Indicators जिसके करण क्या होता है, कि अलग-अलग pH के उपर अब हम आग के जाके पढ़ेंगे, इसी चेप्टर में pH pH एक Scale है, Sorenson ने बनाई थी Sorenson एक Veganic थे 1909 में, उन्होंने Scale बनाई थी उस पर 1 से लेकर 14 तक चिन है, जो मैं ये बताते हैं कि कौन सी चीज acidic है, कितनी है कौन सी चीज basic है, कौन सी neutral है तो Universal Indicators क्या है Mixture of Indicators होते हैं और उसमें अलग-अलग pH के उपर अलग-अलग color आते हैं याना कि क्या कहेंगें इसको ये क्या है Mixture of Indicators Indicators के Mixture होते हैं Universal Indicators और different color आएंगे इनके different pH के उपर Different colors at different pH अब next question अब पूरा question मैं पढ़कर नहीं बता रहा हूं आपको मैं बता देता हूं इसमें क्या पूछा हुआ है और हम उसको कैसे समझेंगे ये कह रहा है कि आपके पास Concentrated Equus Solution है NACL का अमारे पास क्या है Concentrated Solution है NACL का Equus का इसमें से ये कह रहा है कि Electricity Pass कर दी हमने Electricity Pass की Equus Solution बनाया किसका NACL का इसके बाद क्या किया इस Solution को Two Equal Parts में डिवाइड कर दिया दो पार्ट बना लिए जैसे ये देखो दो बरतन थे ये एक आदा इसमें आदा इसमें इसके दो पार्ट बना दिया ये पहला ये दूसरा इस तरह से एक पार्ट में डाला Phenophthelin यहां पिर से बना देता है इसको दो पार्ट इसने बनाए बैएक वस एनने सिल सोलुशन लिया दो पार्ट बना लिए ये है पार्ट वन और ये है पार्ट टू क्या कह रहा है कि पार्ट वन में Phenophthelin डाला इसमें Phenophthelin डाल दिया और पार्ट टू के अंदर मिथाईल ओरेंज डाल दिया अब ये पूछ रहा है कि नका कैसा कलर आएगा तो कलर जानने के लिए जरूरी है कि हम ये पता हो कि ये एसिड है या बेस है उसके लिए एक बार उपर फिर चलते हैं क्वेशन के पास एक्वस सोलूशन है एनने सील का कर लो इस रियक्शन का पोस्ट मार्टम एनने सील और क्या है ह्ट टू ओ यहना कि यहां से सोलूशन अपना बनने वड़ा है एनने ओएज का मेन ये बनेगा एनने ओएज क्या है बेस इसके अंदर भी बेस है और इसके अंदर भी बेस है तो अब आपको कोशन बिलकुल सिंपल होगा यह पूछ रहा है कि फिनोफ्तलीन बेस के साथ कैसा कलर देता है और मिथाईल ओरेंज कैसा देता है तो आइ थिंक यह आपको पहले से याद होगा कि ये तो pink देता है और ये खुद basic डाई था इसमें कोई फरक नहीं पड़ेगा yellow याने कि orange to yellow ये color देता है ये acidic डाई था ये acid में agities रहता था याने colorless neutral में भी colorless और base में कैसा था pink और question करते हैं एक अब पूरा का पूरा question हम या लिख नहीं सकते क्योंकि बहुत ज़्यादा time लग जाएगा इसलिए आपको द्यान से सुन लेना है और फिर हम उसको solve करेंगे कुछ तो बिल्कुल common है जैसे के red litmus paper है sodium phosphate में क्या होगा methyl orange बिल्कुल एक question यासा है जो मैं पढ़ना चाहिए ये कह रहा है FECL3 ये solution दिया हुआ है on reacting with water ये react करता है किस के साथ water के साथ will form ferric hydroxide इससे क्या बन रहा है ferric hydroxide बन रहा है and hydrochloric acid और HCl बन रहा है तो हमने ये बताना है कि color of litmus का क्या होगा देखो अब क्या हुआ reaction लिखके देखने पड़ेगी उससे clear होँगी सारी बते FECL3 है अपने पास इसको react करवा है water के साथ तो इससे बनता है ferric hydroxide F E O H whole thrice तीन है valency तो ferric दिया हुआ है ferrous होता तो valency 2 होती ferric कि 3 है एक ज़्यादा के लिए आता है last में जब 1 हो इसका मतलब ज़्यादा valency है और last में us हो तो इसका मतलब कम valency है ferrous याने कम valency है ferric ज़्यादा है cuprous याने के कम कम के लिए ये है ferrous या cuprous और ज़्यादा के लिए ये है इक जैसे H2SO3 sulfurous H2SO4 sulfuric तो ये ऐसे ही ये मतलब naming के लिए ये nomenclature है आगए आप higher classes में इसको पढ़ेंगे तो ये reaction अपने पास आगी fecl3 balance करेंगे 3H2 आएगा ये 3HCl आएगा अब देखो यहाँ दिक्कत क्या होगी अपने पास एक तो ये base और actual वाड़ा क्या आगया acid और हमसे प्रशन ये पूछ लिया इसने कि बटाओ litmus का कैसा color आएगा तो acid तो blue litmus को red करते है और base red litmus को blue करते है अब ये देखना है कि क्या होगा क्योंकि दोनों होगे तो जब दोनों हो जाएं तो ये देखना पड़ता है point to be noted ये देखना पड़ता है कि इन में stone cone है जो ज़्यादा ताकतवर होगा उसी के अनुसार हमें चलना पड़ेगा इंदी में मुआ वरे पड़ते हो ना जिसकी लाठी उसकी bench जिसके पास लाठी है लड़ाई करेगा वही bench को ले के जाएगा तो फिले तिन में कौन strong है HCL आपका फेवरेट है HCL, HNO3, H2SO4 रट रखें ये तो तिन्नों क्या होते हैं strong acid है ये है strong base के बारे में आपको बताया था alkaline, alkaline अगर lithium sodium वाली जो line है वो, beryllium magnesium वाली वो हत्ते हैं strong base बाकी क्या है? weak तो ये तो वहाँ तो है नहीं ये तो transition metal है तो ये कैसा है? weak बस decide होगा answer बता सकते हैं strong ये है तो strong decide करेगा strong अब क्या है? acid और acid क्या करते है? blue litmus to red blue litmus को red में बदल देते हैं तो ये थे indicators ऐसे substances जो detect करते हैं हमें बताते हैं कि कौन सी चीज acid है और कौन सी चीज basic है तो अब तक अम पड़ चुके हैं acids, उनकी properties, reactions bases, उनकी properties, reactions और indicators जो हमें ये बताते हैं कि acids कौन से हैं और bases कौन से हैं करते हैं झाल झाल